वक्त बदला, चेहरे बदले, बदले ना तो सीरत किसी की। नमस्कार जी हाँ, Punyashlok Ahilyabai में आगाज हो चुका है नए चेहरों का। आज हमने नए चेहरे देखे और कुछ देखने वाले हैं, कुछ की आवाज़ सुनी, आवाज़ में वही खनक थी, वही आत्मविश्वास था और वही जज्बा कि हाँ हम कुछ कर दिखाएंगे, हमें कुछ करना है प्रजा के लिए, इस देश के लिए, अपने मादरे वतन के लिए। और कुछ वही अपनी पुरानी चालाकियों में लगे हुए हैं, आप समझ गए होंगे द्वारिका बाई की टीम। यहाँ पर हम देखते हैं, वैसे तो जब कौरव पांडवों की बात आती है, उस युग की हम बात करें तो उस वक्त तो जब कौरव पांडवों का युद्ध हुआ था तो जब पांडवों ने पिंडदान करना था तो बावन साल बाद सोमवती अमावस्या आई थी। और आजकल की यदि हम बात करें तो बहुत जल्दी जल्दी जो है सोमवार को अमावस्या आती है हर साल तो नहीं, लेकिन फिर भी कुछ साल के अंतराल में ऐसा हो जाता है। मगर तब कौरव पांडवों यदि बात करें तो उस युग में बावन साल बाद, यानी एक बार आई है, आज सोमवार है, उसकी अमावस्या है सोमवार की, तो अगली सोमवार की अमावस्या कब थी? बावन साल बाद थी। मतलब बहुत ज़्यादा, वाकई में उस वक्त तो बहुत ज़्यादा महत्व हुआ करता था इस चीज़ का। और जैसा कि मल्हार राव होलकर सरकार ने कहा यहाँ पर कि उनका बहुत महत्व होता है और शिव पूजा इस दिन की जाती है। मुझे नहीं मालूम था खैर कि अमावस्या के दिन यदि सोमवती अमावस्या हो तो उस दिन शिव पूजा का कुछ विशेष महत्व होता है, ऐसा मुझे ज्ञात नहीं था और इसके माध्यम से मैं पता चला। खैर बात ये कि वो कहते हैं शिव पूजा करनी है और बहुत कम वक्त उन्होंने दिया है। देखिए वक्त हमने देखा सात साल कैसे बीत गए, वैसे ही बहुत कम वक्त यहाँ पर दिया गया है और एक सौ पाँच अतिथि इकट्ठे करने हैं। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे गुनू जी ने कहा कि असंभव है, बिल्कुल गुनू जी के लिए असंभव है, बाकी सब लोगों के लिए भी है, मगर देवी अहिल्या कर पाएगी, कैसे कर दी? मेरे ख्याल से वो कहेंगी मैं करती हूँ, पूजा स्टार्ट करेंगी और जितने भी जो लोग वहाँ पर होंगे मेरे ख्याल से सभी उनके पीछे खड़े हो जाएंगे, उनके अतिथि बन जाएंगे। हो सकता है अगर देवी अहिल्या हैं और भगवान शिव उनका साथ दें तो और भी बहुत सारे लोग उनके पास आ सकते हैं, अतिथि बनकर आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि वो प्रजा के हित के बारे में सोचते हैं तो प्रजा तो उनके बारे में सोचेगी ही, जाहिर सी बात है। मगर यहाँ पर मेन बात यह है कि देखिए सबके रूप बदले हुए हैं, दो महिलाएं और दिखाई दी हैं जो कि रानी लग रही है, उनके वेशभूषा से वो रानी लग रही हैं, मगर हैं कौन अब ये हमें नहीं पता कौन है वो, कौन हो सकती हैं। और यदि उम्र देखें उनकी तो उम्र भी उनकी देवी अहिल्या से तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी नज़र आ रही हैं। हो सकता है बीच में बच्चे आ गए हों, मगर इस दौरान इतने कम साल में इतने बड़े तो बच्चे भी नहीं हो सकते, या किसी बच्चे की शादी हो तो वो रानियाँ भी इतनी नहीं हो सकती इतनी बड़ी। हाँ तुकोजी का थोड़ा हमें मतलब फिर थोड़ा अलग लगा, बाकी उनके व्यक्तित्व से जो बातें वो करेंगे उस हिसाब से देखते हैं कैसा लगेंगे वो, जचेंगे या नहीं जचेंगे पहले वाले के मुकाबले। और बात ये आती है यदि उनकी पत्नी भी वहाँ हो तो वो भी एज जो है ज़्यादा लग रही है, मगर फिर भी पहले कभी भी दरबार में उनकी पत्नी जो तुकोजी की पत्नी है वो कभी दिखाई नहीं दी है, तो क्या कह सकते हैं वो कौन है। बाकी इतना है, मज़ा आने वाला है क्योंकि देवी अहिल्या, युवा देवी अहिल्या जो है अब उनका बचपन से वो युवावस्था में है और देवी बनने का, महारानी बनने का, मातोश्री बनने का उनका जो है मार्ग यहीं से स्टार्ट होता है। और देवी अहिल्या तो दिखाई दे गई हमें, उनकी आवाज़ सुनाई दे गई, वही ओजस्वी आवाज़ है, मतलब वो दिखाई दे गई। मगर बात यह है कि खंडेराव को क्या आज दिखाया जाएगा, क्या लगता है? मैं तो उनको देखने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ।